Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. और bank Clerk की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज के अंदर आज हम simple interest डिस्कस करेंगे। Simple interest पे बेस्ड जो जो क्वेश्चंस bank Clerk के अंदर आए हुए थे वो हम सभी आज डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ में। देखिए simple interest में simple interest कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों में से ये लगा के चलो कि हाँ जी या तो simple interest पे क्वेश्चन आएगा या फिर कंपाउंड इंटरेस्ट पे क्वेश्चन आएगा। Means interest based question exam में आता ही आता है, हर बार हर बार क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो अब देखिए पहले हम आज डिस्कस करेंगे simple interest पे बेस्ड कैसे क्वेश्चंस आए हुए थे। ओके, तो अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन के अंदर। हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन है जो कि SBI Clerk, SBI Clerk 2020 के अंदर आया हुआ था। ओके, अब देखो क्वेश्चन क्या है यहाँ पे आपके पास। Ashu invested rupees A in scheme P and rupees A plus four hundred in another scheme Q. दो स्कीम है, आशु ने पैसे लगाए दो स्कीम के अंदर, एक स्कीम पी है और एक क्यू है। क्या कह रहा है, इसमें लगाए ए रुपीज, that means की प्रिंसिपल अमाउंट लगाई है ए रुपीज, और इसमें लगाए ए प्लस फोर हंड्रेड रुपीज। जब जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट को पहले समझना है क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आता। अब जैसे ये भी है वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है, वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है, तो घबराना नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, बस कंसेप्ट को समझना है, ठीक है। अब देखिए क्या है, ही go ten percent per annum, ten percent per annum means rate यहाँ पे क्या कह रहा है, ten percent per annum and twelve percent per annum on the scheme P and Q respectively. Respectively मतलब पी पे ten percent rate of interest उसको मिल रहा है और क्यू पे उसको twelve percent rate of interest मिल रहा है। Okay, if after two years he got total nine seventy six as interest from both the schemes, then what is the value of A? तो टाइम दोनों केसेस में क्या है, इसमें भी टू इयर्स है और आप में इसमें भी टू इयर्स है। अब अगर मैं बात करूं इंटरेस्ट की, तो देखो ये कह रहा है कि टेन परसेंट मिल रहा है फर्स्ट ईयर के अंदर, एक साल का है टेन परसेंट, तो दो साल का कितना हो गया, बीस परसेंट हो गया। बीस परसेंट ऑफ ए क्या है वैल्यू हमारे पास में। अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं तो इंटरेस्ट मेरे पास में कितना मिलेगा, simple interest है, कितना आ गया आपके पास में। वैसे भी डायरेक्टली भी आप देखो तो पीआरटी बाई हंड्रेड होता है ना, पीआरटी बाई हंड्रेड, तो कितना हो गया ट्वेंटी ए बाई हंड्रेड प्लस। अब दूसरा देखिए क्या कह रहा है, ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट दो साल के लिए ए प्लस फोर हंड्रेड, तो ये हमारे पास में वैल्यू कितने आ गई, बारह दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर परसेंट मिला उसको, किसके ऊपर, ए प्लस फोर हंड्रेड पे। और यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन में कितना है, नाइन सेवेंटी सिक्स गिवन है। ये कितना गिवन है हमारे पास में, नाइन ट्वेंटी सिक्स गिवन है। तो कितना हो गया ये आपके पास में, यस। अब अगर हम इसको देखते हैं तो ये वैल्यू आ गया आपके पास में ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर, कितना हो गया फोर्टी फोर ए।
प्लस अगर यहाँ पे हम इसको देखें तो ये कितना हो गया आपके पास में, 100 इधर जाके मल्टीप्लाई कर देंगे सीधा, ठीक है। तो ये अपने पास में वैल्यू कितनी हो गई आपके पास में, ये हो गया हमारे पास 44% ऑफ ए प्लस व्हाट, ये वैल्यू हो गई हमारे पास, अ, चौबीस चौके छियानवे, ओके, 97600। तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास में, हाँ जी, इसको आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आपके पास ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, इसको माइनस करेंगे, वैल्यू आ गई आपके पास, हाँ जी देखिए क्या आ रही है, दिखाई दे रहा है, अच्छा ये नीचे दिखाई नहीं दे रहा, अभी इसको ऊपर कर देते हैं। हाँ जी देखिए आ, क्या आ रहा है ये आपके पास, यहाँ पे शो कर देती हूँ। ये आ गया आपके पास में 44 ए इज इक्वल टू, ये इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में 0 0 और ये हो गया 88। तो ए की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, हाँ जी ये इससे 2 से कैंसिल आउट हो गया सीधा ही, दैट मीन्स कि 2000। Okay, so this will be 2000। हाँ जी बताइए, कोई इसके अंदर माइनर सा डाउट आ रहा हो? सिंपल क्वेश्चन था, ध्यान देखो यहाँ पे देना है कि आपने कि यहाँ पे क्या है, इंटरेस्ट इसका लिया हमने, यहाँ से इंटरेस्ट लिया इसका, दोनों का सम किसके इक्वल है आपके पास 976 गिवन है ऑलरेडी, ऑलरेडी आपके पास गिवन है। अब करना क्या है, कुछ नहीं करना, दोनों को क्या कर देना आपने, ऐड करना और उसके इक्वल पुट कर देना। ओके यस, नेक्स्ट देखिए, इसको देखो एक, एक और बताती हूँ मैं आपको, इसको डायरेक्टली भी कर सकते हो। देखिए हाँ जी डायरेक्टली आप इसको कैसे कर सकते हो, ये कितना हो गया 20% ऑफ ए, ये हो गया हमारे पास में 20% ऑफ ए प्लस ये कितना हो गया 24% ऑफ ए प्लस 24% ऑफ ए कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे भी ये जो हम इसके साथ में करें तो 24% इसका भी हो गया चौबीस चौके छियानवे, और दिस इज इक्वल टू 976। अब डायरेक्टली भी तो कर सकते हो, ये कितना हो गया आपके पास में 44% of A is equal to, ये वैल्यू इधर जाके क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी, कितना हो गया 880 परसेंटेज है, दैट मीन्स कि क्या करेंगे हम, यस इधर आके मल्टीप्लाई हो गया, कितना आ गया 20, सो ए की वैल्यू कितनी आ गई 2000। बताइए कोई इसके अंदर माइनर सा डाउट आ रहा हो, क्लियर है बिल्कुल? यस नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the interest earned on a sum of 24,000 invested at certain rate of simple interest for 4 years is rupees 11520। अब SBI Clerk 2020 का क्वेश्चन है ये भी। यहाँ पे आप देख रहे हो क्या कह रहे हैं कि interest earn on a sum, sum आपके पास गिवन है, invested at a certain simple rate, uh, simple interest for 4 year is 4 साल का गिवन है। जब 4 साल का गिवन है that means from here we can find out the rate of interest. Yes देखिए प्रिंसिपल है आपके पास 24,000, ठीक है, टाइम आपके पास है 4 इयर्स, दैट मीन्स कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हम यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो जाएगा आपके पास, यस, simple interest कितना है, simple interest into 100 divided by principal into time. तो प्रिंसिपल है यहाँ पे आपके पास 24,000 और टाइम आपके पास बेटा 4। ओके, ये 3 जीरोस आपकी इसके साथ में सीधी डायरेक्टली कैंसिल आउट होगी, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास में, ये हो गया चार दूनी आठ, चार आठे बत्तीस, चार आठे बत्तीस, और ये हो गया 24 से 24 एकम चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया आपका। कितना आ गया, 12% आ गया। अब आगे क्वेश्चन क्या है, if the same sum, same sum means यही वैल्यू जो है, क्या सेम सम की बात हो रही है, means this value is invested at 8 more percent rate of, means जो न्यू रेट है वो कितनी आ गई, 8% इसमें ज्यादा कह रहा है कि 20% पे फॉर थ्री इयर्स, फॉर 3 इयर्स। तो ये कह रहा है कि बताओ, अब बताओ कितना है इसको अमाउंट उसकी हो जाएगी। तो अब यहाँ पे अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूँ तो इंटरेस्ट कितना हो गया आपके पास में, यस, प्रिंसिपल आपके पास 24,000, ठीक है, yes, rate is 20 and time is 3, तो वैल्यू कितनी आ गई है आपके पास में, 24 से अगर मैं देखूँ इसको तो ये हो गया आपके पास में चौबीस थी बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौतालीस, एक सौ चौतालीस, ये इंटरेस्ट आ गया आपका। यस, इंटरेस्ट है हमारे पास में, प्रिंसिपल मेरे पास कितना 24,000, दोनों को एड अप करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, अमाउंट आ जाएगी। तो अमाउंट कितनी आ गई, ये, ये हो जाएगा आपके पास में, आ, ये वैल्यू आ गई आपके पास, एक सेकेंड बेटा दो जीरोज लगेगी यहाँ पे, दो जीरोज लगेगी, ठीक है। तो आप इसको टोटल करो कितना आ गया, यस दी जीरो जीरो, हाँ, four eight and three, so answer will be 38400। Clear. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, the ratio of the amount, ये IBPS Clerk का, अभी जो दोनों क्वेश्चन किए हमने SBI Clerk के क्वेश्चंस डिस्कस किए, अब हम IBPS Clerk 2020 डिस्कस कर रहे हैं। ओके, अब देखो क्या है, the ratio of the amount invest in scheme A to B is two ratio three. Question ratio में गिवन है कि जो अमाउंट है वो कितनी है, दो स्कीम है ए और बी, और उसके अंदर अमाउंट कितनी रेशियो में जा रही है, 2 एंड 3 में, और you can say the amount is two x and three x. If scheme A offers simple interest at a rate of 12% per annum for 5 years, अब देखो जैसा एसबीआई में क्वेश्चन आया था वैसा ही है, थोड़ा सा चेंज कर दिया यहाँ पे, थोड़ा सा चेंज कर दिया, रेशियो में दे दिया आपको, वहाँ पे आपके पास में अमाउंट गिवन थी। अब यहाँ पे देखिए कितना 12% पे है, रेट कितना है 12% and time is 5 year, and in scheme B offer simple interest, rate of interest है 15%, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है 15%, ओके, एंड टाइम आपके पास कितना है 4 इयर्स। ये बेटा गलती से परसेंटेज लग गया, this is year, this is 5 years and this is 4 years. Done. If the total interest earned by scheme A and B is 3750, then what is the amount invested in scheme B? तो B स्कीम के अंदर कितना पैसा लगा है? सिंपल क्वेश्चन है, इंटरेस्ट आपके पास गिवन, यहाँ से हम इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। इंटरेस्ट कितना हो गया, ये हो गया अपने पास बारह पंजे साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ बीस परसेंट ऑफ एक्स प्लस, अब इधर से देखो ये कितना हो गया आपके पास में, ये हो गया पंद्रह चौके साठ, साठ तीन एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी परसेंट ऑफ एक्स, और ये वैल्यू किसके इक्वल गिवन है आपको, 3750 के इक्वल गिवन है। दैट मीन्स कि 300x की वैल्यू क्या होगी आपके पास में, 3750, ये आपका कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, और x की वैल्यू क्या आ रही है, हाँ जी x की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास में, 3 से डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा 12520। अब क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन क्या है कि स्कीम बी में कितना पैसा लगाया, बी में कितना लगाया 3x, तो बी के अंदर कितना लगाया 3 into twelve fifty, simple, and this will be 3750। Okay, so answer क्या आ गया आपके पास, 3750 रुपीज। अब बताइए मुश्किल था, जस्ट ध्यान रखना है। अब दो तीन क्वेश्चन ऐसे कर लोगे तो अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ गया डेफिनेटली आपको कितना टाइम लगेगा, कोई टाइम नहीं लगना। सिंपल, आपको यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ, इसमें टाइम लगता है। डायरेक्ट देखो, हमें पता है कि तीनों को मल्टीप्लाई करना है और परसेंटेज में, ठीक है, तो डायरेक्टली करो इसको। ओके, नेक्स्ट क्या है देखिए, RRB Clerk 2020 का है, आईबीपीएस का कर लिया हमने। अब ऐसा नहीं है कि हाँ जी दूसरी शिफ्ट्स में इंटरेस्ट बेस्ड क्वेश्चन नहीं आए हुए थे, इंटरेस्ट बेस्ड क्वेश्चन हर शिफ्ट में आए हुए थे, ठीक है। बट फर्क कहाँ पे आ रहा है कि कहीं पे आपके पास Simple Interest आ रहा है तो कहीं पे कंपाउंड इंटरेस्ट आ रहा है, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट के क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे। अभी Simple Interest पे बेस्ड जो क्वेश्चन थे वो मैं डिस्कस कर रही हूँ। अगर समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे सभी अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, Previous year Question Series को ज्वाइन करेंगे। वहां पे आपको हर एक लेक्चर विद PDF अवेलेबल है, टेस्ट भी है हर एक लेक्चर के साथ में, हर एक लेक्चर के साथ में टेस्ट है और इसके अलावा PDF है। क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहां पे जाके ज्वाइन करना है आपने। ओके, देखिए क्या, two people A and B invest equal amount, equal amount कह रहा है, दो पीपल है ए एंड बी, ठीक है, इक्वल अमाउंट कर रहा है वो in scheme for T and T plus 4 years, ये टी इयर्स के लिए लगा रहा है, ये टी प्लस 4 इयर्स के लिए लगा रहा है, ठीक है। If the ratio of the simple interest earned by A and B is 1 ratio 2, 1 ratio 2, then what is the value of T? अब यहाँ पे ध्यान देखिए, यहाँ पे जो आपके पास में जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल दोनों का क्या है, सेम है, इक्वल का है ना उसने, ठीक है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट वो भी सेम है, चेंजेस है तो किसमें है, सिर्फ टाइम के अंदर। दैट मीन्स कि जो Simple Interest है वो चेंज किसकी वजह से हो रहा है, सिर्फ टाइम की वजह से हो रहा है। और हमें पता है कि जो Simple Interest है that is directly proportional to time. Formula क्या है, simple interest is equal to P R T by hundred. That means simple interest is directly proportional to T. Means what कि जो आपकी टाइम की रेशियो होगी वही रेशियो Simple Interest की होगी। तो यहाँ पे क्या है रेशियो, अगर मैं देखूं तो कितनी होगी, टी प्लस फोर, और यहाँ पे रेशियो कितनी है, वन रेशियो टू। तो वैल्यू कितनी आ गई, two T is equal to T plus four. तो टी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, फोर। आंसर क्या आ जाएगा, फोर। क्लियर? बिल्कुल सिंपल था, बस ध्यान रखना है क्या है यहाँ पे आपको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, अलग अलग वैल्यूज लेने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली देखो कि जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो उसकी रेशियो, जो टाइम की रेशियो है और Simple Interest की रेशियो सेम रहेगी। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका IBPS Clerk 2019 का क्वेश्चन है। IBPS Clerk 2019 का क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है a man invested rupees X at 15% per annum at SI for 4 years. चार साल के लिए लगा रहा है, एक्स रुपीज 15% पे चार साल के लिए, and rupees 1.35 X at 18% per annum at SI of 3 years. Okay, 1.35 X amount लगा रहा है कितने टाइम के लिए, 3 इयर्स के लिए 18% पे। If the total interest earned by the man is 15948, then find the value of 3.12x. अब आपने अभी तक देखा SBI, IBPS, RRB, even सभी के अंदर क्वेश्चंस जो है वो कैसे आए हुए हैं, वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चन आए हुए हैं। तो बेटा जी वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेनी है सभी ने, वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चन जो है उनकी प्रैक्टिस करके रखनी है सभी ने। ऐसा नहीं है कि हाँ जी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा, चार हमने ट्रिक्स यूज हमने सीख ली, सिर्फ उन्हीं ट्रिक्स के ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। ऐसा है उन पे भी आ सकता है, ट्रिक्स जरूरी है, मैं ये नहीं कहती कि ट्रिक्स जरूरी नहीं है, बट बेसिक फंडा क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, तो अब देखो यहाँ पे क्या एक्स रुपीज लगाए 15% पे चार साल के लिए, तो Simple Interest कितना बना, हाँ जी कितना हो गया, पंद्रह चौके साठ, साठ परसेंट, साठ परसेंट कैसे बनाया मैंने, P R T X into fifteen into four divided by hundred, directly लिखो, टाइम नहीं होता एग्जाम के अंदर इतना। दूसरा क्या कह रहा है, 1.35x 18% for 3 years, 18% for 3 years, तो कितना हो गया ये आपके पास में, हाँ जी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, अट्ठारह तिया चौवन, चौवन को इसके साथ में हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपकी जो मल्टीप्लिकेशन है, मल्टीप्लिकेशन सभी ने अपनी फास्ट करनी है, 2 डिजिट 3 डिजिट की मल्टीप्लिकेशन डायरेक्टली इन लाइन आपको करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, चौवन तो ये पूरा ही हो गया आपका, ठीक है, यस ये वैल्यू हो जाएगी आपके पास में क्लियर? ये वैल्यू टोटल किसके इक्वल गिवन है आपको? Yes, this is equal to 15948, 15948 के इक्वल गिवन है। इसको कैलकुलेट कर लो, कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू कितनी आ गई, दिस इज हाँ सिक्सटी एक्स। हाँ, ये आ गई आपके पास में जो वैल्यू है, ये बेटा ऑलरेडी आपके पास में पॉइंट्स में आएगा। यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो वैल्यू है ये पॉइंट्स में आएगी और बटा 100 जो है ये किसका है, ये परसेंटेज का है, ये किसका है, ये परसेंटेज का बटा है। क्लियर? तो यहाँ पे अपने पास में जो वैल्यू आ जाएगी ये आ गया आपके पास में, दोनों को टोटल करेंगे, दोनों को टोटल करेंगे तो ये वैल्यू आ गई वन सात दो सात और छः तेरह, एट और दो जीरो ये जो है ये इसकी इधर चलेगी। ठीक है, x की वैल्यू कैलकुलेट करो, x की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, यहाँ से ये हो गया कैंसिल आउट। ठीक है, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी, ये हो गया बेटा आई थिंक इतना आना चाहिए। एक बार दोबारा से कैलकुलेट कर लेते हैं। हाँ जी देखो ये हो गया आपके पास में 132.90 बाई 100, 100 इधर चला गया, ये पॉइंट का एक और है तो ये पॉइंट के लिए दो जीरोस और लग जाएंगी, और ये हो गया आपके पास में 1399 से गया इतना ही आएगा। ठीक है, तो x की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, 12,000 आ गई। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन ये नहीं है आपके पास में कि x की वैल्यू कैलकुलेट करो, क्वेश्चन यहाँ पे आपके पास क्या है, then the find the value of rupees 3.12x, तो 3.12x कितना हो जाएगा, ये हो गया आपके पास में, अ, बारह, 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 एक सौ चौतालीस, एक कैरी आ गया, बारह तीन छत्तीस और एक सैंतीस। ठीक है, दो जीरो दो जीरो के साथ में कैंसिल, ये दो पॉइंट के बाद की दो जीरो ये इसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएंगी, तो कितना आना चाहिए, ये आ जाएगा आपका 37440। ओके यस, तो कितना आ जाएगा 37440 आंसर आ जाएगा। क्लियर? बताओ इसके अंदर किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो? बिल्कुल क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल क्लियर है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे देख।
हाँ जी, देखिए क्या है क्वेश्चन, IBPS Clerk 2018 का क्वेश्चन है, 2018 का क्वेश्चन है। क्या है question? If sum becomes 1.6 times, if sum becomes 1.6 times of itself in 5 years, 5 साल में कितना हो रहा है? 1.6 टाइम्स हो रहा है। Find the rate of interest per annum. तो देखो बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन होते हैं ये, जो अगर इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो बिल्कुल सिंपल होते हैं, थोड़ा ध्यान से समझो क्या। अब अगर मान लो ये कह रहा है कि 1.6 टाइम है, मैं कह रही हूँ कि पहले मेरा सम कितना था, 1 था, ठीक है, अभी कितना हो गया, 1.6 हो गया, 1.6 टाइम्स का है ना, तो उसको मल्टीप्लाई कर लिया हमने, इतना आ गया। कितने टाइम के अंदर, 5 इयर्स के अंदर। अब सम इतना हो गया, दैट मीन्स कि जो यहाँ पे इंटरेस्ट मिल रहा है मुझे, इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, interest is equal to amount minus sum, that means कि 0.6 का हमें इंटरेस्ट मिल रहा है। तो यहाँ पे रेट फाइंड आउट करने, तो रेट क्या हो गया आपके पास में, rate, rate is equal to what, rate is equal to what, simple interest into 100 divided by principal into time. Simple है। अब ये जो है इसको मैंने रिमूव किया, ये हो गया मेरे पास में 10, ये हो गया मेरे पास में 2, छह दूनी बारह, बारह परसेंट आ गया। कितना आ गया, 12% आ गया। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो डायरेक्टली ये देखो करना क्या हमने, इनका डिफरेंस, इनका difference into 100 divided by P into T. बिल्कुल क्लियर है, सिंपल क्वेश्चन था ये तो। इसी तरह का क्वेश्चन अगेन आया हुआ है आपका, देखो सेम क्वेश्चन टू है आपका, दूसरी शिफ्ट के अंदर भी आया हुआ है। ये आपका एक शिफ्ट के अंदर था, इसी तरह का क्वेश्चन दूसरी शिफ्ट में आया हुआ है। एक बात का और ध्यान रखना कि जब भी आपका एग्जाम अगर सेकंड शिफ्ट में या बाद में एग्जाम हो रहा है, नेक्स्ट वीक एग्जाम हो रहा है, तो उस केस के अंदर प्रीवियस की जितनी भी शिफ्ट्स है ना उनका एनालिसिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसी तरह का क्वेश्चन आगे पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी देखो IBPS Clerk 2018 के अंदर ऐसा ही क्वेश्चन आया था, अब उसकी दूसरी शिफ्ट में भी इसी तरह का क्वेश्चन आया हुआ था। क्या है, if sum becomes 5 times of itself on simple interest at 5 years, then what is the rate of interest? हाँ जी, करिए कैलकुलेट। अब आई थिंक अब तो इजीली कर लोगे आप। यहाँ पे कह रहा है कि इनसे कितना हो रहा है, 5 टाइम्स हो रहा है, कितना, 5 इयर्स के अंदर। दैट मीन्स कि यहाँ पे हमारे पास जो Simple Interest है वो कितना है, 4। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, simple interest into 100 divided by 1 into जितना भी आपके पास टाइम गिवन है। तो ये कितना हो गया आपके पास में, दिस वाज 80%। सो आंसर क्या आएगा यहाँ पे, 80% आंसर आएगा। कितना आएगा, 80% आंसर आएगा। क्योंकि जब आपके पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट 80% होगी तो उस केस के अंदर Simple Interest कितना मिलेगा आपको, अगर 100 रुपए अब की अगर हम मान के चलते हैं तो 100 रुपए के ऊपर कितना हो गया, 400 रुपए हो गया, 400 और 100 500 हो गया, दैट मीन्स कि 5 टाइम्स हो गया। क्लियर?
हाँ जी, समझ आ रहा है सभी को? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है IBPS Clerk 2018 का क्वेश्चन है। क्या है? The simple interest on a certain sum at 15% per annum for 5 year is 1500 more than 1500 more than the simple interest on same at 15% per, uh, 12% per annum for the same time of period. अब देखो यहाँ पे टाइम पीरियड सेम है, टाइम पीरियड आपके पास में सेम है, उसके अलावा जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी सेम है। तो यहाँ पे जो डिफरेंस आ रहा है 1500 रुपए का, वो किसकी वजह से आ रहा है? रेट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से आ रहा है। जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट में डिफरेंस है उसी की वजह से प्रिंसिपल में जो आपकी इंटरेस्ट है उसके अंदर डिफरेंस आ रहा है। तो इसको आप या तो ऐसे कर सकते हो, पहले इसका कैलकुलेट करेंगे, पी हमने एक अमाउंट मान ली, ठीक है, और उससे इसको कैलकुलेट करेंगे, फिर इसको कैलकुलेट करेंगे, दोनों को माइनस करेंगे, इज इक्वल टू करेंगे 1500 के। ऐसे कर सकते हो, या हम डायरेक्टली भी तो कर सकते हैं। हमें पता है कि डिफरेंस आ रहा है किसकी वजह से, रेट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से, और रेट ऑफ इंटरेस्ट में डिफरेंस कितना है, 3% का। दैट मीन्स कि 3%, जो 3% है वो आपका, वो किसके इक्वल है, यस 3% किस पे मिल रहा है आपको, प्रिंसिपल अमाउंट पे। कितने टाइम के लिए, 5 इयर्स के लिए। वो कितना है आपके पास, 1500 रुपए, ठीक है। तो ये हो गया 1500 से ही हो गया 100, तो प्रिंसिपल अमाउंट कितनी हो गया आपके पास में, 10,000। डायरेक्टली आंसर आ गया आपका। आई होप क्लियर है सभी को। यहाँ पे मैंने रेट ऑफ इंटरेस्ट का जो डिफरेंस था, डिफरेंस को डिफरेंस के इक्वल पुट कर दिया। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, पहले करो principal into rate into time divided by 100 minus principal into rate into time divided by 100 is equal to 1500। तो अभी तो सेम ही आएगा, जब सॉल्व करोगे again your answer will be same. Okay, yes, next question देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है, the difference between the interest earned when rupees P invested for 4 years in a scheme offering 9% per annum simple interest and when the same sum P is invested for 2 years. अब यहाँ पे देखो कितना, 4 years, 2 years in another scheme offering 12% per annum simple interest is 480. What is the value of P? अब इस केस के अंदर आप देखिए कि आपके पास में टाइम भी डिफरेंट है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी डिफरेंस है। दैट मीन्स व्हाट कि यहाँ पे हमें चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल क्या है, P, दैट मीन्स कि प्रिंसिपल इनटू रेट क्या है, 9%, और टाइम क्या है आपके पास, 4 इयर्स।
माइनस क्या है दूसरी वैल्यू, यस प्रिंसिपल सेम है, ये आपके पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है 12% और टाइम कितना है 2 इयर्स का, and this is equal to 480। अब यहाँ पे आप देख रहे हो नौ चौके छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, चौबीस से छह, ये आ गया आपके पास thirty six P minus twenty four P by hundred is equal to forty eight, four eighty. कितना हो गया ट्वेल्व पी, ट्वेल्व से ये, ये वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, डायरेक्टली ट्वेल्व पी आ गया। डन, ये हो गया आपके पास बारह चौके अड़तालीस, पी की वैल्यू कितनी आ गई 4000। So answer will be 4000। कितना आंसर आ गया 4000 आ गया। क्लियर? देखो दोनों क्वेश्चन ऑलमोस्ट मिलते जुलते से ही है। ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर जो आपका टाइम था दोनों केसेस में सेम था, तो सिर्फ हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट का डिफरेंस निकाल लिया। अब अगर इसके अंदर देखें तो इसके अंदर हमारे प्रिंसिपल अमाउंट सेम है, तो आप यहाँ पे रेट और टाइम का डिफरेंस निकालो, रेट टाइम को मल्टीप्लाई करके, तो यहाँ पे रेट और टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया नौ चौके छत्तीस सीधा, ठीक है, और ये कितना हो गया बारह दूनी चौबीस, चौबीस छत्तीस का डिफरेंस आ गया बारह, बारह percent of principal is equal to four eighty. Done, बिल्कुल। सो स्टूडेंट्स अगर इस तरह के क्वेश्चंस आप इजीली कर लेते हो, इजीली कर लेते हो वेल एंड गुड। अगर नहीं कर पाते दैट मीन्स कि कहीं ना कहीं कंसेप्ट्स में प्रॉब्लम आ रही है, कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है। और अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर क्या करेंगे, हमें उस पर्टिकुलर टॉपिक के कंसेप्ट्स क्लियर करने की जरूरत है। तो उसके लिए अभिपीडिया आप लोगों के लिए माइक्रो कोर्सेज लेके आए हैं। माइक्रो कोर्सेज के अंडर क्या होता है कि आप सिंगल सिंगल टॉपिक लेके उसको प्रिपेयर कर सकते हो। अगर आपको कंप्लीट कोर्स की रिक्वायरमेंट है कंप्लीट कोर्स लो, बट अगर मान लो कोई एक आधा टॉपिक ऐसा है जो मेरा अच्छे से प्रिपेयर नहीं है तो उस केस में मैं क्या करूँ, कंप्लीट कोर्स लूँ? नहीं, हर स्टूडेंट सोचता है कि मैं कंप्लीट कोर्स क्यों लूँ, तो उस केस के अंदर आप माइक्रो कोर्सेज ले सकते हो। ओके, इसके अलावा आ, आपके लिए कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। अगर आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की रिक्वायरमेंट है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ले सकते हो, लॉजिकल रिक्वायर, लॉजिकल रीजनिंग की रिक्वायरमेंट है लॉजिकल रीजनिंग ले सकते हो, इंग्लिश ले सकते हो, बैंकिंग अवेयरनेस, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है कोई भी टॉपिक ले सकते हो। हर एक टॉपिक आपको जीरो लेवल से स्टार्ट करके हाई लेवल तक करवाया गया है कि मीन्स की मेंस के लेवल तक का हम आपको प्रिपेयर करवा रहे हैं। ओके, तो उसके लिए जाना क्या है आपको माइक्रो कोर्सेज के अंडर जाना है। ओके, इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, तो आप एक बार एक्सप्लोर करिए, आपको बहुत सारा कुछ मिलेगा। आ, जैसे कि आपकी रिक्वायरमेंट है उस तरह से आप उसको ले सकते हो। एक बार एक्सप्लोर सभी ने करके देना, देखना है। डिस्क्रिप्शन में काफी सारे लिंक्स अवेलेबल है, हर एक लिंक को चेक करेंगे। यस, आपको TEST SERIES की रिक्वायरमेंट है TEST SERIES लो, ठीक है, कोर्स की रिक्वायरमेंट है कोर्स लो, कोई पर्टिकुलर टॉपिक की रिक्वायरमेंट है टॉपिक लो।
ओके, इसके अलावा ये जो हमारे लेक्चर्स चल रहे हैं ये चल रहे हैं फ्री वार्म अप कोर्स के regarding previous year question series. क्या है? Previous year question series. इसको सभी ने ज्वाइन करना है, ये आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। इसके कोई चार्जेस नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है। आप 100% डिस्काउंट पे जब कोर्स पे जाते हो तो 100% डिस्काउंट का आपको एक आइकन मिलेगा, 100% डिस्काउंट पे आप क्लिक करोगे तो उस केस के अंडर आपको ये फ्री में अवेल हो जाएगा और उस केस में आप इजीली हर एक लेक्चर को with PDF and test check कर सकते हो। Okay, so students it was all for today, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।